नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई दुबई। जी हाँ साथियों, दुबई के बारे में cheque bounce का कुछ नियम बदले हैं दुबई में। और मैं बता दूं भाई, दुबई में खास तौर से जो दूसरे देशों के लोग रहते हैं उनका पूरा सिस्टम चेक पे चलता है। दुबई में चेक इंपॉर्टेंट है और cheque bounce होने को कानूनी एक प्रक्रिया, जटिल प्रक्रिया है जिसमें मुकदमा लगता है। इंडिया में चेक को इतना हेवी तौर पे नहीं लिया जाता, चेक का सीधा मुकदमा कोर्ट में होता है जो लंबे समय तक चलता है। लेकिन UAE में, दुबई में आपको पता है पुलिस केस बनता है, उसके बाद कोर्ट में जाता है तो मैटर पूरा उलझ जाता है। अगर cheque bounce दुबई में आपका केस चल रहा है तो आपका पूरा सिस्टम ब्लॉक हो सकता है। इसमें सरकार ने, मैं बता दूं, और ज़्यादा इसको जटिल बना दिया है, यानी आपके लिए नुकसान हो सकता है, आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है अगर आपका cheque bounce का मुकदमा लग गया तो। जी हाँ साथियों, पहले वाले जो cheque bounce होते थे उसमें नॉर्मल था, जो आपको पता ही है कि उसमें पुलिस केस होता है, फिर कोर्ट में केस चला जाता है, उसमें आप दुबई अगर छोड़ना होता है तो पूरा भुगतान करिए वगैरह वगैरह, ये था। लेकिन इसको भी वे सरकार ने और जटिल बना दिया है क्योंकि इस पर ज़्यादा केस बाउंस हो रहे हैं लोगों के, और इसको थोड़ा जटिल बनाने से लोगों में भय होगा, इस वजह से लोग cheque bounce करवाने से डरेंगे। अगर चेक दिया तो पेमेंट करवाना पड़ेगा। इसमें कुछ और भी अच्छे भी हैं और थोड़े आ, मतलब भाई वही बात है, जिनका cheque bounce हो रहा है उनके लिए तो नियम अच्छे होंगे, जिनका चेक जिन्होंने दिया है उसके लिए प्रॉब्लम होगी। दोनों तरफ अच्छा और बुरे बातें हैं, पूरी डिटेल से हम बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले भी पेज को फॉलो करके रखें ताकि गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो शुरुआत कर लेते हैं। वे की जो नया कानून बनाया साथियों, उसमें cheque bounce के जो लो ला बना था उसमें संशोधन किया गया है। जी हाँ, ये कानून है जो ट्वेंटी टू में 2022 में ये कानून एक तरह से उसी के अकॉर्डिंग जो कानून है 2022 वाले कानून इस पर लागू कर दिए गए हैं, जो एडवांस में ही इसमें लागू हो जाएंगे। इसमें एक तंत्र ऐसा बनाया जाएगा कि अगर आपने किसी को चेक दिया है तो बैंक आपको बाध्य करेगा कि आप वो चेक क्लियर करवाएं। जी हाँ साथियों, अगर कोर्ट में केस चला जाता है तो न्यायाधीश की तरफ से, कोर्ट की तरफ से भी आपको आदेश दिया जाएगा कि आप जितना जल्दी हो सके आपका चेक है वो क्लियर करवाने की सोचें। कानून में परिवर्तन किया गया है, इसमें जिसका cheque bounce हो रहा है, जिस पार्टी का, देने वाली पार्टी का cheque bounce हो रहा है, पुलिस के माध्यम से जो अगर केस हो जाता है कोर्ट के माध्यम से, उसको प्रोत्साहित किया जाएगा कि भाई जितना आपका चेक है, ठीक है, जैसे मान लीजिए एक लाख दराम का चेक है तो उसको आप कोशिश करके जितना आपका मूलधन है चेक का उसको निपटा लें। आप अगर आप आपका जो क्लाइंट है जिन्होंने आपके ऊपर केस किया है, मान लो चेक आपका एक लाख दराम का है, केस कोर्ट में चला गया, अगर आपका समझौता हो जाता है चाहे अस्सी हज़ार दराम में, पचास हज़ार दराम में, कई बार ऐसा होता है चल इतना दे दे मैटर सलटा लेते हैं, तो वो सलटाने की सोचें, ऐसा कोर्ट की तरफ से इस कानून में ये बात बताई गई है। क्योंकि उसमें बेनिफिट ये हो जाएगा भाई केस अगर सलटा लेते हैं, मैटर क्लोज कर लेते हैं तो मुकदमे से कम से कम आपको आज़ादी मिल सकती है, मैटर क्लोज हो जाएगा वहीं पर। संशोधन में कई बड़े दंड शामिल किए गए हैं, यानी सजा के प्रावधान क्या किए गए मैं बता दूं आपको। मान लीजिए आपका आपका cheque bounce का मुकदमा चल रहा है तो आपकी जो बाकी के चेक की आपके पास जो बुक है, जैसे मान लीजिए एक बुक में पच्चीस चेक आते हैं, बीस चेक आते हैं, या बड़ी भी बुक होती है करंट अकाउंट के हिसाब से, एक चेक मान लीजिए आपने मुझे दिया, मैंने आपका cheque bounce करवा दिया, तो इसमें नया प्रावधान के तहत आपके बाकी को जो चेकबुक है उसको कैंसिल किया जा सकता है। जी हाँ साथियों, कोर्ट के माध्यम से वो कोर्ट आदेश देगी बैंक को, और बैंक आपके जो बाकी के चेक हैं उसको रद्द कर दिया जाएगा, फिर उसको आप लेन देन में काम नहीं ले सकेंगे। या फिर दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है नए कानून के तहत कि आपको अगर मुकदमा चल रहा है तो पाँच साल के लिए आप नई चेकबुक प्राप्त नहीं कर सकेंगे, यानी चेक के माध्यम से आप पाँच साल तक लेन देन नहीं कर सकेंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है इसमें, जिससे उसको आपको नुकसान क्या होगा, आपका जो बिजनेस है वो आप रन कर रहे हैं चेक के माध्यम से। जैसे कहीं से आपको दो लाख ग्राम का सामान उठाना है तो आप चेक पकड़ाओगे एक महीने का, पंद्रह दिन का, बीस दिन का, तो वो आपका चेक के माध्यम से आप भुगतान नहीं कर सकोगे। और आपको पता भाई यूएई में पूरा सिस्टम चेक से चलता है, आप कैश पैसा नहीं दे सकते, नहीं कोई लेता है, पूरा चेक से चलेगा। चेक आपका पास अगर स्टॉप हो गया या फिर पाँच साल के लिए आपके ऊपर चेक पासबुक नहीं ले सकते, बैन लग गया, तो आप बिजनेस कैसे कर पाओगे, कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा। तीसरी सबसे बड़े दंड इसमें क्या लगाया गया है पता है आपको, सजा के प्रावधान के अकॉर्डिंग छह महीने के लिए आपके जो भी कोई कंपनी है, चाहे वो अरबों की है, चाहे करोड़ों की है, चाहे लाखों दराम में है, उसका छह महीने के लिए आपका लाइसेंस रद्द किया जा सकता है। छह महीने तक आप काम नहीं कर सकते उस संस्था में, क्योंकि आपका अगर लाइसेंस ही रद्द हो जाएगा तो आप काम कैसे कर पाओगे। ये तीन चार आपके अपडेट सरकार ने कुछ नए नियम बनाए हैं ताकि उसको और ज़्यादा जटिल बनाओगे तो आपका cheque bounce होने के कम चांसेस होंगे। तो भाई cheque bounce जिनके होते हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है। एक और संशोधन इसमें किया गया, जैसे आप दो पार्टनर हैं, एक पार्टनर की मृत्यु हो जाती है, कुछ भी रीजन हो जाता है, तो आपको दस दिन के अंदर ये बैंक को सूचित करना होगा उसकी डेथ की, भाई ये मेरा पार्टनर है वो एक्सपायर हो चुका है, खत्म हो चुका है, तो उसका जो लेन देन है वो सीमित कर दिया जाएगा। क्योंकि दो पार्टनर थे तब मान लीजिए आप महीने के दस लाख दराम का लेन देन कर रहे थे, एक पार्टनर खत्म हो गया आपका, तो आपका जो बैंक का लेन देन है, बैंक आपका लेन देन कम कर दे। बस ये पांच सात अपडेट आए हैं cheque bounce के में, जो नया कानून ट्वेंटी टू बना जी दो हज़ार बाईस का तहत ये कानून लागू हो जाएंगे। कब से लागू होंगे ये बात नहीं बताई गई है, लेकिन जो चेक से भुगतान, चेक से लेन देन करते हैं भाई उनके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण न्यूज़ है, ध्यान रखें और सतर्क रहिए ताकि आपका बिजनेस और आपको नुकसान ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।